हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो जैसा कि आप जानते हैं कि हमने अपनी पिछली वीडियो में geography of Jammu and Kashmir part first किया था, जिसमें हमने डिफरेंट माउंटेन रेंजेस जो जम्मू एंड कश्मीर में हैं उनके बारे में पढ़ा था। आज हम ज्योग्राफी का पार्ट सेकंड लेकर आए हैं, जिसमें हम डिफरेंट रिवर्स पढ़ेंगे जो जम्मू एंड कश्मीर की इंपॉर्टेंट रिवर्स हैं उनके बारे में हम थोड़ा पढ़ेंगे। इसी के साथ मैं आपको बता दूं कि हमारे इस चैनल पर जेके बैंक की क्लासेस भी चल रही हैं और उसी के साथ क्लास फोर्थ के हमने बाकी सब्जेक्ट्स जैसे कि रीजनिंग, इंग्लिश के टॉपिक्स भी कुछ हमने कंप्लीट किए हुए हैं। तो आइए हम अब इस पार्ट सेकंड को शुरू करते हैं, जिसमें जो हमारा आज का टॉपिक है वो है rivers of Jammu and Kashmir. तो रिवर्स में जो सबसे पहली रिवर जो हमारे सामने है वो है झेलम रिवर। तो इसके बारे में मैक्सिमम सभी लोगों को पता ही होगा, लेकिन हम थोड़े और कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स जो इसके हैं वो डिस्कस करते हैं कि झेलम को वितास्ता संस्कृत में कहा जाता है, वेत कश्मीर में कहा जाता है और हाइडापस इसको ग्रीक में कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये कि कभी-कभी ये पूछा जा सकता है कि झेलम को संस्कृत में का क्या कहा जाता है, तो वो कहते हैं वितास्ता, या अगर अगर इसका कश्मीर में नाम पूछा जाए तो इसको वेत बोलते हैं कश्मीर में, और हाइडापस इसको हम ग्रीक में बोलते हैं। इसके ओरिजिन की बात की जाए तो ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये ओरिजिनेट होती है वेरीनाग स्प्रिंग। ये स्प्रिंग कहाँ पर है? ये है अनंतनाग में। तो इसका मतलब ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये अनंतनाग से ओरिजिनेट होती है। अगर लेवल थोड़ा हाई हुआ तो ये पूछा जा सकता है कि ये कौन से स्प्रिंग से जो ओरिजिनेट होती है, तो वहाँ पे ऑप्शन होगा वेरीनाग स्प्रिंग जो राइट होगा। इसके बाद जो इसकी ट्रिब्यूटरीज हैं उनमें से लीडर, किशन गंगा, किशन गंगा को हम नीलम रिवर भी बोलते हैं। ये भी पूछा जा सकता है कि किशन गंगा रिवर का जो दूसरा नाम क्या है वो है नीलम रिवर। तो झेलम रिवर के जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट थे वो मैंने लिख दिया यहाँ पर, उनको हाईलाइट भी किया हुआ जो हमें इंपॉर्टेंट टर्म्स याद रखनी है। इसके बाद झेलम की जो है ये डायग्राम जो फिगर है ये मैं दिखा रहा हूँ, ये देख सकते हैं आप फिगर। उसके बाद जो सेकंड रिवर आती है वो है रिवर चनाब। इसकी आप डायग्राम देख सकते हैं, फिगर देख सकते हैं आप इसकी। तो चनाब का जो दूसरा नाम है वो है चंद्रभाग। चनाब को हम चंद्रभाग के नाम से भी जानते हैं। ये रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है? तो ये ओरिजिनेट होती है लाहौल स्पीति, लाहौर नहीं, पाकिस्तान लाहौर नहीं, लाहौल, लाहौल स्पीति जो हिमाचल प्रदेश में है। और अगर बात की जाए कि ये जम्मू कश्मीर में कहाँ पर कौन सी पॉइंट पे आके ओरिजिनेट होती है, तो वो होती है पाडर, जो डोडा डिस्ट्रिक्ट है जम्मू कश्मीर में, पाडर डोडा डिस्ट्रिक्ट। और इसका असली में ओरिजिनेशन ओरिजिनेट कहाँ से होती है, तो वो होती है लाहौल स्पीति हिमाचल प्रदेश। इसकी ट्रिब्यूटरी की बात की जाए तो तवी रिवर चनाब रिवर की ट्रिब्यूटरी है। आप इसकी डायग्राम देख सकते हैं।
इसी के साथ दोस्तों मैं आपको एक और बात बता दूं, मैक्सिमम जितनी भी हमारे जम्मू कश्मीर की रिवर्स हैं वो सब रिवर एंड में जाकर एक पर्टिकुलर रिवर से जाके मिलती हैं, जिसको हम बोलते हैं इंडस। इंडस रिवर में जाकर हमारी जम्मू कश्मीर की सभी रिवर्स मिलती हैं। इंडस रिवर को हम सिंधु के नाम से भी जानते हैं। आइए अब हम नेक्स्ट रिवर पे मूव करते हैं। तो जो नेक्स्ट रिवर है वो है तवी रिवर। तो जो तवी रिवर का दूसरा नाम है वो है सूर्यपुत्री। तवी रिवर को सूर्यपुत्री के नाम से भी जाना जाता है। ये रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है? तो ये भद्रवाह में कैलाश कुंड स्प्रिंग है, कैलाश कुंड स्प्रिंग इन भद्रवाह, वहाँ से ये रिवर ओरिजिनेट होती है। ये आप फिगर देख सकते हैं तवी रिवर की। इसके बाद एक नोट दोस्तों मैंने लिखा है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नोट है। क्यों? क्योंकि इसमें जितनी भी रिवर्स हैं हमारे जम्मू कश्मीर की, जैसे कि झेलम, चनाब रिवर, रवि, तावी, व्यास, ये सब हमें ये तो पता है ये सब जाके इंडस में मिलती है। इंडस यानी कि सिंधु नदी से, से जाकर ये मिल जाती हैं। लेकिन कौन से पॉइंट पर? तो वो जगह जहाँ पर ये सभी रिवर्स जो हैं जम्मू कश्मीर की वो मिलती हैं वो है मिथान कोट। ये कहाँ पे है? पाकिस्तान में। पाकिस्तान के मिथान कोट में हमारे जम्मू कश्मीर की सभी मैक्सिमम सभी रिवर्स आके इंडस रिवर से मिलती हैं। और ये एंड में इंडस रिवर कहाँ पर जाके गिरती है? वो गिरती है अरेबियन सी। ठीक है, ये भी पूछा जा सकता है कि इंडस रिवर कहाँ पे जाके, कौन से सागर में जाके मिलती है, तो वो है अरेबियन सी। बाकी जो मेन जो एक और जो प्लेस आपको याद रखनी है वो है मिथान कोट, जो पाकिस्तान में है, जहाँ पर हमारी सभी रिवर्स इंडस नदी से जाकर मिलती हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट रिवर है वो है इंडस रिवर। तो जैसा कि मैंने इंडस रिवर में बताया कि इंडस रिवर को सिंधु के नाम से भी जाना जाता है। ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये ओरिजिनेट होती है मानसरोवर लेक जो तिब्बत में है। इंडस रिवर ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये होती है मानसरोवर लेक जो तिब्बत में है। अगर इसकी ट्रिब्यूटरी की बात करें तो मैक्सिमम सभी रिवर्स ही इसकी ट्रिब्यूटरी हैं, क्योंकि सभी रिवर ही इंडस रिवर्स आके मिलती हैं। शायोक, गिलगित, चनाब, झेलम, रवि, व्यास, संस्कार, इवन तवी जितनी भी हैं वो इंडस रिवर से आके मिलती हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट रिवर दोस्तों है हमारे पास वो है रावी, रावी नदी। तो सबसे पहले रावी नदी को इरावती के नाम से भी जाना जाता है। रावी नदी is also known as Iravati. अगर इसके संस्कृत नाम की बात करें तो इसको पुरुषनी कहा जाता है संस्कृत में, और हाइड्रेट्स इसको ग्रीक में कहा जाता है। ये नाम भी दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट है क्योंकि पूछे जा सकते हैं कि रावी नदी का दूसरा नाम क्या है, इरावती। अगर संस्कृत में पूछा जाए कि संस्कृत में इसका नाम क्या है तो संस्कृत में रावी नदी का नाम है पुरुषनी, और हाइड्रेट्स इसको ग्रीक में बोला जाता था। इसकी ओरिजिनेशन की बात करें तो ये नदी कहाँ से ओरिजिनेट होती है? ये ओरिजिनेट होती है बारा बंगल कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट हिमाचल प्रदेश। बारा बंगल से ये नदी ओरिजिनेट होती है। कांगड़ा डिस्ट्रिक्ट कौन सी स्टेट? हिमाचल प्रदेश से। और अगर जम्मू कश्मीर की बात करें कि जम्मू कश्मीर में ये कहाँ से कहाँ से ओरिजिनेट होती है, तो वो होती है कठुआ से। तो ये इसी नदी पर कहा जाता है कि जो बैटल ऑफ टेन किंग्स, जो दस राजाओं की जो लड़ाई हुई थी वो इसी जगह पर हुई थी जहाँ पे ये नदी है, रावी नदी। नीचे इसकी ये फिगर है, ये आप देख सकते हैं। तो दोस्तों ये थी हमारी जम्मू एंड कश्मीर की कुछ इंपॉर्टेंट रिवर्स जिनके बारे में आज हमने अपने पार्ट सेकंड में डिस्कस करा। इसके बाद जो नेक्स्ट पार्ट आएगा वो होगा lakes of Jammu and Kashmir, जिसमें जम्मू एंड कश्मीर में जितने भी इंपॉर्टेंट लेक्स हैं हम उसके बारे में पढ़ेंगे। उसके बाद हम क्लाइमेट के बारे में, क्रॉप्स के बारे में, डिफरेंट जो डैम्स हैं या पास है जम्मू कश्मीर के या सीजन्स हैं जम्मू कश्मीर के, उनको भी पढ़ेंगे। तो लगभग पाँच या छः पार्ट्स में हम जियोग्राफी ऑफ जम्मू कश्मीर का पूरा टॉपिक कंप्लीट करेंगे। तो अगर आप इस चैनल पे न्यू हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जिसमें हम जम्मू एंड कश्मीर जियोग्राफी का पार्ट थर्ड यानी कि lakes of Jammu and Kashmir लेकर आएंगे।